Hello friends, this is Gautam Pandey, welcome to ForumIAS. दोस्तों, BACK2SCHOOL के सेशन में फिलहाल हम आपके साथ मॉडर्न इंडिया डिस्कस कर रहे हैं और हमारे साथ है क्लास ट्वेल्व की NCERT. Third chapter last video में हम डिस्कस कर रहे थे आपके साथ, जिसमें हेडिंग था हमने देख लेते हैं, एक बार फिर से रिकॉल कर लेते हैं, The Beginnings of the European Settlements. तो इसमें हमने पहला सेक्शन जो था पुर्तगीज वाला, पुर्तगाल वाला, वो हमने डिस्कस कर लिया था लास्ट वीडियो तक आपके साथ। तो आज की वीडियो में हम आपके साथ जो डच हैं उसे डिस्कस करेंगे। देखिए, डच करंट में नाम सुनने को नहीं मिलता, तो ये प्रश्न निकल कर आता है, क्वेश्चन बनता है कि डच थे कौन। तो सबसे पहले ये समझते हैं कि डच कौन है। देखिए, जो करंट का हमारा नीदरलैंड है, जिसे हम नीदरलैंड के नाम से जानते हैं, उसे उस समय डच के नाम से जाना जाता था। नीदरलैंड की जो कैपिटल है एम्स्टर्डम है, आप अच्छी तरह से भली भांति हैं, यूरोप का एक कंट्री है जो करंट में हम नीदरलैंड के नाम से जान रहे हैं। देखिए, ऐसे में ये समझना जरूरी है कि आखिर डच कैसे एशिया वाले एरिया में कैसे आ गए, क्योंकि उस समय तक तो सिर्फ पुर्तगाल और स्पेन ही ज़्यादा पावरफुल थे। उसके बाद हमने देखा इंग्लिश भी थोड़ा पावरफुल हो रहे थे। तो ऐसे में इंपॉर्टेंट ये हो जाता है कि जब स्पेन पूरी तरह से यूरोपियन कंट्री में ही बिजी रहा, साथ, साथ ही साथ एशियन कंट्री को इग्नोर करते हुए वो सिर्फ अमेरिका वगैरह में, नॉर्दर्न अमेरिका वगैरह में बिजनेस करता रहा। तो ऐसे में जो नीदरलैंड था उसने भी इस रेस में शामिल हो गया। वो रेस में आया कैसे? यही वो रास्ता केप ऑफ गुड होप वाला, साउथ अफ्रीका वाला, वहाँ से रास्ते को पकड़ते पकड़ते एशियन एरिया में आ गया, जहाँ पर ऑलरेडी पहले से हमारे पुर्तगीज रूल कर रहे थे, पर्टिकुलर बहुत सारे एरिया पर कब्जा जमाए हुए थे, साथ ही साथ ब्रिटिशर्स भी आ चुके थे। तो ऐसे में एक रेस जो थी यहाँ पर एम्पायर स्टेब्लिश करने की, उस रेस में एक नया प्लेयर आ गया, वो था हमारा डच। आगे देखते हैं, देखिए 1602 में जो डच नीदरलैंड, जो करंट का नीदरलैंड है, डच की जो पार्लियामेंट थी उसने एक पर्टिकुलर एक फरमान जारी किया और एक कंपनी स्टेब्लिश की जिसका नाम था Dutch East India Company. जैसे कि हम ईस्ट इंडिया कंपनी देखते हैं, ब्रिटिशर्स के थे, वैसे ही इनका Dutch East India Company था। ऐसे में समझिए, देखिए उस समय कंडीशन क्या थी कि जितने भी कंट्री थे वो सारे कंट्री लेवल पे ही ऐसी कंपनी ऑर्गेनाइज बनाई जाती थी, ऑर्गेनाइज की जाती थी। जैसे कि सभी को लगता था कि पर्टिकुलर बहुत सारा एक एरिया है जो अननोन है, जहाँ से कि बिजनेस किया जा सकता है, ट्रेड किया जा सकता है, बहुत ज़्यादा प्रॉफिट कमाया जा सकता है। तो ऐसे में हर एक कंट्री चाहती थी कि उसके जो लोग हों जाकर वहाँ ट्रेड करें, क्योंकि डायरेक्टली और इनडायरेक्टली दोनों ही तरीके से उस कंट्री को ही प्रॉफिट होने वाला था। ऐसे में चार्टर में क्या-क्या पावर इन्हें दिया गया? पावर दिया गया ट्रीटीज करने की, एरिया एक्वायर करने की, वॉर करने की, साथ ही साथ फोर्टेस वगैरह, किले वगैरह बनाने की सारी की सारी परमिशन मिल गई थी। ऐसे में समझिए उनके पास एक अच्छा पावर था, उनके पास उनकी कंट्री का सपोर्ट था, उनकी जब जरूरत होगी उनकी कंट्री की आर्मी आ सकती है उनकी हेल्प करने के लिए। ऐसे में Dutch East India Company आ जाती है एशिया में और इंडिया के पास अपना रूल करना स्टार्ट करती है। आगे देखते हैं, देखिए देखिए जब ये इस जगह पे आए इंडिया वाले एरिया पे, तो पहले कुछ कुछ फैक्ट्री यहाँ छोटे मोटे स्थापित किए इन्होंने, स्टेब्लिश किया, बट जो इनका मेन इंटरेस्ट था ये पर्टिकुलर जो इंडोनेशिया जावा सुमात्रा वाला एरिया है वो उस समय ज़्यादा फेमस था इंडिया से। इसके भी दो कारण समझिए। देखिए एक तो जो था यहाँ पर कोई पर्टिकुलर बहुत बड़ा एम्पायर नहीं था, कोई रूलर नहीं था जो उन्हें डिफीट करे। दूसरा साथ ही साथ इंडिया में उस समय हम देख रहे हैं कि मुगल एम्पायर अभी भी बहुत स्ट्रांग होल्ड बनाए हुए हैं, तो ऐसे में अपने आप को इंडिया में स्टेब्लिश कर पाना बहुत मुश्किल था। साथ ही साथ जो यूरोपियन कंट्री थे या अमेरिकन कंट्री थे वहाँ पे मसालों की, स्पाइसेस की डिमांड बहुत ज़्यादा थी, जो पर्टिकुलर हमें मिलता था इंडोनेशिया, जावा, सुमात्रा वगैरह से। तो ऐसे में हम देखते हैं कि इनका मेन इंटरेस्ट जो था इंडिया ना होकर के इंडोनेशिया और जावा सुमात्रा, जो हमारा करंट का पूरा जावा सुमात्रा है, वहाँ पर ज़्यादा फोकस हो गया। तो ये पॉइंट हम ज़रा याद रखेंगे। आगे देखते हैं हम। देखिए जब ये इंडोनेशिया जावा सुमात्रा की तरफ बढ़े, इंडिया को ज़्यादा ट्रेड यहाँ पर बढ़ाना नहीं, बढ़ाने की कोशिश नहीं की, तो ऐसे में देखिए यहाँ पे ऑलरेडी जो कौन था, पुर्तगीज स्ट्रॉन्ग होल्ड बनाए हुए थे, क्योंकि वो लंबे समय तक पहले ही पर्टिकुलर एरिया पर आ चुके थे और लंबा चौड़ा बिजनेस ट्रेड उनका स्थापित हो चुका था। ऐसे में पुर्तगीज के ट्रेड को देखकर ही तो अंग्रेज आए थे, इसके पीछे पीछे डच भी आए हैं, सभी लोग इनको देखकर ही आए हैं पुर्तगीज को, कि यहाँ से अच्छे खासे प्रॉफिट अर्न कर रहे हैं। तो ऐसे में देखिए जो गल्फ ऑफ मलक्का है, स्ट्रेट ऑफ मलक्का सॉरी, वहाँ पर इन्होंने ब्रिटिशर्स को भी हराया, साथ ही साथ पुर्तगीज को भी हराया। देखिए इस समय तक ब्रिटिशर्स भी आ चुके थे, जिसे हम अगली वीडियो में आपके साथ पूरा डिटेल में डिस्कस करेंगे। ये वो समय है तीन चार प्लेयर पर्टिकुलर इस पूरे एरिया पर कब्जा जमाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि ये पूरा का पूरा अननोन एरिया है, एक अच्छा खासा ट्रेड यहाँ पे प्रॉफिट होने वाला था। तो ऐसे में ये पॉइंट समझने वाली है कि 1623 में हम देख रहे हैं यहाँ पर इंग्लैंड को भी हरा रहे हैं और पुर्तगाल को भी हरा रहे हैं। तो समझिए देखिए यहाँ पर क्या था, डच इतने स्ट्रांग हो गए थे कि कहा जाता है कि ये पूरे के पूरे जितने भी इंपॉर्टेंट पोर्ट हैं यहाँ पर एशिया के, चाहे इधर हम देख रहे हैं इंडिया में देख रहे हैं, चाहे जावा सुमात्रा वगैरह में देख रहे हैं, हर जगह इनका स्ट्रांग होल्ड बना हुआ था। तो ऐसे में समझिए कि डच पुर्तगीज से ज़्यादा पावरफुल हो चुके थे, क्योंकि ऑलरेडी उन्हें उनकी कंट्री का सपोर्ट भी मिल रहा था। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं आगे क्या होगा। देखिए जब इंडिया ये लोग आए तो इन लोगों ने कहाँ कहाँ अपनी फैक्ट्री स्थापित की, फैक्ट्रियाँ खोली। फैक्ट्री इन सेंस उस समय एक ऑफिस होता था जहाँ से ट्रेड बिजनेस वगैरह करते थे, उसे ही फैक्ट्री कहा जाता था। तो देखिए कहाँ कहाँ हम, ये पॉइंट इसलिए भी इंपॉर्टेंट है कि कभी कभी फैक्चुअल बेसिस पर अगर कोई क्वेश्चन आता है तो उसमें क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि कहाँ इन्होंने अपनी फैक्ट्री बनाई थी। तो पहले हम देख रहे हैं गुजरात में कहाँ कहाँ हुआ था। ये गुजरात वाला इलाका देखिए, सूरत में हम देख रहे हैं, फिर बरोच में है, कैम्बे में और अहमदाबाद में। ये चार शहर ज़्यादा थे गुजरात के। देखिए गुजरात बहुत पहले से ही यूरोपियन से जुड़ा रहा है। इसी का इसका दूसरा इसलिए भी कह सकते हैं कि जो पर्टिकुलर ये कारण इसका है ये है कि ये ऑलरेडी डेवलप पहले से चला रहा था। ऐसा नहीं कि गुजरात आज के आज डेवलप हो गया है। कोई भी जो पोर्ट सिटी होती है जिसका वर्ल्ड वाइड इंटरेक्शन होता है तो वो अपने आप में ही डेवलपमेंट होने के उसके अपने अपॉर्चुनिटी ज़्यादा होती है। तो ऐसे में गुजरात उस समय से ही डेवलप हो रहा है। चार हमने देख लिया कौन कौन, बरोच है, कैम्बे है, अहमदाबाद है और सूरत है। ये पॉइंट याद रखें। देखिए सूरत नाम से ही सूरत है, सूरत सबको अट्रैक्ट करता रहा है। आप देखेंगे ब्रिटिशर्स भी आते हैं तो सूरत में अपनी कंपनी खोलते हैं, पुर्तगीज भी आते हैं, डच भी आते हैं, फ्रेंचिस भी आते हैं, तो सभी का कोई ना कोई का एक कंपनी यहाँ पर सूरत में खुल जाती है। तो ये पॉइंट हमेशा याद रखेंगे। हम देखते हैं केरला में, साउथ इंडिया में कहाँ इन्होंने खोला। केरला में इन्होंने कोची में खोला। कोची देखिए आप यहाँ पे साउथ इंडिया, हमने याद कीजिए यही वो कोची वाला जगह थी जहाँ कालीकट पे आया हुआ था, जमेरिन के रूल में पुर्तगीज आए थे। आगे देखते हैं मद्रास में कौन सा था। उस समय तक हमारा जो था मद्रास के नाम से जाना जाता था, अब जो चेन्नई के नाम से जाना जा रहा है। तो वहाँ पर नागापट्टनम सिटी में इनका फैक्ट्री थी। आंध्र प्रदेश जो हमारा था वहाँ का मछलीपट्टनम में है। बंगाल में हम देखेंगे चिनसुरा। देखिए ये लोग जितने भी आप गौर करें कि जितने भी फॉरेन कंपनी आई उन सब का जो, जो भी फैक्ट्री खोली जाती थी वो पर्टिकुलर जो बीच एरिया होता है जहाँ पे सी से कांटेक्ट आसानी से है वहाँ पर ही खोल ये अपनी फैक्ट्री खोलते थे। इसके पीछे आप रीजन समझ सकते हैं, क्योंकि ये वो जगह था जहाँ से आसानी वो पहुँच पाते थे और यहाँ से ट्रेड भी कर पाते थे, और साथ ही साथ जो इंटरनल जो भी रूलर वगैरह हैं उनसे उनका कॉन्फ्लिक्ट वगैरह भी कम होता था। तो ऐसे में जो भी तटीय जगह हैं वहाँ पर जाकर ये अपनी फैक्ट्री खोल रहे हैं। यहाँ पर देखिए हमने देखा कि बंगाल में चिंसुरा में भी अपनी फैक्ट्री खोले हुए हैं। आगे देखते हैं कहाँ, देखिए ये थोड़ा सा अंदर तक आ गए। जो करंट का हमारा बिहार है वहाँ पटना में भी इन्होंने अपनी फैक्ट्री खोली। तो अगर ये क्वेश्चन कभी आता है कि क्या डच लोगों की फैक्ट्री पटना में थी, कभी-कभी कंफ्यूज करने के लिए क्वेश्चन पूछ दिया जाता है, तो हमें लगता है कि डच तो बहुत अंदर तक आए नहीं थे, तो ऐसे में ये गलत हो, होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। डच जो थे बिहार के पटना तक आ गए थे और साथ ही साथ यूपी का जो हमारा है वो आगरा तक इनकी फैक्ट्री खुल गई थी। तो ये पॉइंट यहाँ पर याद रखेंगे हम। आगे देखते हैं हम, देखिए जो सैलोन था जिसे हम करंट में श्रीलंका के नाम से जानते हैं, उस समय सैलोन के नाम से जाना जाता था। डच कंपनी ने इसे भी एक्वायर कर लिया था, इस पर्टिकुलर एरिया पर भी अपना कब्जा बना लिया था। तो ऐसे में समझिए इस पर्टिकुलर एरिया पर, यहाँ पर, यहाँ पर बहुत बड़ा स्ट्रांग होल्ड बना लिया इन्होंने। फिर ऐसा क्या हुआ कि इतनी बड़ी डच कंपनी जो ऑलरेडी स्टेब्लिश हो चुकी थी, सक्सेसफुल हो चुकी थी, कैसे कोलैप्स हो गई, ये हम डिस्कस करेंगे आगे। लेकिन एक चीज़ देखिए, क्या क्या यहाँ से एक्सपोर्ट कर रहे थे, क्या क्या कर रहे थे। देखिए इंडिगो हमने पहले भी डिस्कस किया था, क्योंकि जो भी कंपनियाँ थीं उन्हें नील की बहुत आवश्यकता होती थी कपड़े वगैरह कलर करने के लिए, जो भी क्लॉथेज बनते थे उन्हें कलर करने के लिए इंडिगो की ज़रूरत थी। साथ ही साथ रॉ सिल्क इंडिया में बहुत ज़्यादा होता था। कॉटन पूरा का पूरा हमने पहले भी डिस्कस किया था कि यूरोप के हर एक घर तक कॉटन, इंडियन कॉटन पहुंच चुका था। तो ऐसे में जितनी भी कंपनियां आ रही थी सबका मेन टारगेट क्या था, यहाँ से कॉटन ले जाएँ, ओपियम ले जाएँ जो यहाँ पर ऑलरेडी अवेलेबल था। तो ये इन लोगों ने भी इसका ट्रेड किया, जो एक्सपोर्ट किया। आगे देखते हैं हम, देखिए हमने कहा कि आखिर क्यों ये कोलैप्स कर गए इंडिया में, ये अपने लंबे समय तक रूल क्यों नहीं स्ट्रॉन्ग होल्ड बना पाए। देखिए इन्होंने भी वही गलती की जो पुर्तगालियों ने की थी। खासकर क्या गलती कि जो भी लोगों के साथ ट्रीटमेंट था इनका वो क्रुएल्टी वाला था। क्रुएल्टी इन सेंस, जैसा कि हमने देखा पुर्तगीज ने क्या किया था, अपने स्वॉर्ड या तो क्रिश्चियनिटी को फॉलो कर रहे थे, या तो क्रिश्चियनिटी बना अपना लीजिए या तो फिर तलवार के सामने आइए। सेम चीज़ इन्होंने भी किया, डचों ने भी। और यही चीज़ हम देखेंगे कि ब्रिटिशर्स इस काम को नहीं करते हैं, वो स्टार्टिंग में इतने सॉफ्टनेस से काम स्टार्ट करते हैं कि लोगों को समझ में नहीं आता कि ये लोग, यही लोग हमारे साल 200 साल तक रूल करते रहेंगे। ऐसे में ये पॉइंट यहाँ समझना जरूरी है। हम देखेंगे कैसे कि ब्रिटिशर्स के साथ भी इनका कॉन्फ्लिक्ट होता है, जिसकी वजह से इन्हें इंडिया का एरिया जो होल्ड है वो छोड़ना पड़ता है। तो ऐसे में यहाँ पर आकर हम देखते हैं तो जो डच वाला था, जो डच एम्पायर था इंडिया में, पूरी तरह से कोलैप्स हो जाता है और ये पूरा का पूरा इंडोनेशिया वगैरह जो पहले से ऑलरेडी इनका फोकस था इंडोनेशिया, जावा, जावा सुमात्रा पे, तो ऐसे में ये वहाँ रूल करते हैं लॉन्ग टर्म में। तो अगले वीडियो में हम आपके साथ जो ब्रिटिशर्स के इंडिया कैसे आते हैं और कैसे इनका डचों से कॉन्फ्लिक्ट होता है, पुर्तगीज से कैसे कॉन्फ्लिक्ट होता है, उसे डिस्कस करेंगे। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Thanks for watching.
Current Affairs by ForumIAS is an all-in-one program that covers the dynamic aspect of the syllabus from both prelims and mains perspective. Last year, we have helped more than 100 students crack IAS with our current affairs classes.